की फोरकास्ट जो उन्होंने की है टेन परसेंट ग्रोथ की की।
कि भाई आप बेहोश नहीं हो गए ये सुन के?
कि 950 पाकिस्तानियों को यूएई ने लात मारकर दुबई से बाहर कर दिया।
हमने नाक रगड़ी है उनके सामने, मिन्नतें की हैं, कशकोल लेके फिरते हैं।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज pak media बात करें कैसे कश्मीर डे पे भारत ने पाकिस्तान को एक बहुत ही बड़ा झटका दिया है। Pakistani media कह रहा है कैसे भारत ने कश्मीर डे में ही भारत कश्मीर के लिए चौदह बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट्स अनाउंस कर दिए हैं। चौदह बिलियन डॉलर पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व में भी नहीं है और पाकिस्तान तीन बिलियन डॉलर के लिए आईएमएफ के आगे लेट जाता है और एक दो बिलियन डॉलर के लिए दुनिया में कटोरा लेके घूमता है। तो ये अमाउंट सुन के ही पाकिस्तान बेहोश हो गया है। और Pakistani media ये भी कह रहा है कि भारत कश्मीर का GDP growth rate ten percent के करीब है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
वक्त के साथ साथ दुबई और इंडिया के ताल्लुकात बहुत ज़्यादा बेहतर होते जा रहे हैं और पाकिस्तानियों के लिए दुबई में उतनी ही ज़्यादा सख्तियां होती जा रही हैं। पिछले दिनों की खबर है कि सुनने में आया था कि 950 पाकिस्तानियों को यूएई ने लात मारकर दुबई से बाहर कर दिया, लेकिन इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi जब दुबई जाते हैं तो रात के टाइम, रात के 2 बजे दुबई के प्रिंस उन्हें welcome भी करते हैं, फ्रेंडशिप बैंड भी पहनाते हैं और उनसे, उनको ये अहद भी देते हैं कि दुबई में रहने वाले हिंदू उनकी जिम्मेदारी है।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi साहब की हुकूमत ने चौदह बिलियन डॉलर्स का बजट कश्मीर की तरक्की के लिए अनाउंस किया है। पाकिस्तान में कोई गिन सकता है इसको? उन, उनको गिनना चाहिए कि ये चौदह बिलियन डॉलर कितने होते हैं। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर्स और चाहे वो अनवारुल हक काकड़ साहब हों या शहबाज शरीफ साहब जो पहले थे, वो कहते रहे हैं कि हम थ्री बिलियन डॉलर्स के आईएमएफ पैकेज के लिए नाक रगड़ते रहे हैं। हमने नाक रगड़ी है उनके सामने, मिन्नतें की हैं, कशकोल लेके फिरते रहे कि जनाब थ्री बिलियन डॉलर्स का बजट दे दें, और इंडिया चौदह बिलियन डॉलर्स का बजट सिर्फ कश्मीर के लिए अनाउंस कर रहा है। और दिलचस्प बात यह है कि ये बजट उस दिन अनाउंस किया गया है जिस दिन पाकिस्तान में कश्मीर सॉलिडारिटी डे मनाया जाता है। कि भाई आप बेहोश नहीं हो गए ये सुन के कि चौदह बिलियन डॉलर्स का बजट अनाउंस हो गया वहां पर, नरेंद्र modi की हुकूमत ने 14 बिलियन डॉलर्स का बजट अनाउंस कर दिया कश्मीर के लिए। होश में रहे आप, बेहोश नहीं हो गए कि ये क्या करेंगे हम? क्योंकि ये जो 14 बिलियन डॉलर्स हैं ये जब कश्मीर में लगेंगे, jammu kashmir में जब ये लगेगा पैसा, तो आपको पता है कि वो कहाँ पहुंचेगा? ये एक पॉइंट, ये तमांचा ही है।
मतलब देखिए ना आप, क्या थप्पड़ नहीं है कि मतलब उसी दिन जो है उन्होंने कहा अच्छा ठीक है ये हो रहा है वहां पर और इसके नाम पर जो है वो वोट हासिल करने की कोशिश की जा रही है। चले उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसी दिन जिस दिन वहां पर यौम कश्मीर मनाया जा रहा है उसी दिन उन्होंने ये बजट अनाउंस कर दिया। उन्होंने कहा लो जी फिर ए देखो असी की कर रहे हैं, उन्होंने कर दिया अपना काम। और इसमें ये है कि ये जो बजट है, अब मैं आपको इसकी जरा डिटेल्स बताई देती हूँ थोड़ी सी। इसमें ये बजट वहां पर इस्तेमाल होगा to enhance infrastructure, essential facilities in twenty known lesser known tourist spots पे जो है फिर लोगों के ऊपर जो है ये पैसा खर्च किया जाएगा, वहाँ के लोगों की खुशहाली पर, uh, उनको जो है वो एजुकेशन से लेकर हेल्थ तक की जो फैसिलिटीज हैं वो प्रोवाइड करने के लिए।
तो इसका इंटरनेशनल तौर पर भी आपके ऊपर जो है ना वो इफेक्ट पड़ेगा कि ये जो है कंट्री है पाकिस्तान या दुबई है या मुस्लिम कंट्री है कि ये साइड लाइन करते हैं, क्योंकि एक ऑलरेडी हमारे के टैग लगा हुआ है कि हम जो है ना बहुत सपोर्ट करते हैं।
पाकिस्तान के अंदर कश्मीर सॉलिडारिटी डे मनाया गया कल और भारत ने कश्मीर के लिए 14 अरब डॉलर का बजट जो है वो मुख्तस किया है, जबकि इंडिया आज के दिन ही इतना बड़ा बजट दे रहा है क्योंकि उनको पता था पाकिस्तान ये मना रहा है। तो दो डिफरेंट किस्म के नैरेटिव वो क्राफ्ट करना चाहते थे, एक पाकिस्तान ने किया, एक उन्होंने किया।
एक और एक जलसा करके दो चार तकरीरें कर देना, उसके बाद एक सड़क का नाम श्रीनगर रख देना, फिर उसके बाद ये कह देना कि आप पांच मिनट के लिए खामोशी इख्तियार कर रहे हैं, इससे आप क्या ऑब्जेक्टिव हासिल कर सकते हैं? ये मेरा क्वेश्चन है आपसे। आप तकरीरों से आगे कहीं नहीं जा सके, ना सिर्फ कश्मीर के हवाले से, किसी पाकिस्तान की किसी भी चीज के लिए। और फिर उसके बाद मैं ये फोर्टीन ये जो उन्होंने 14.16 बिलियन का जो बजट दिया है, जब ये पैसा कश्मीर में लगेगा तो बॉर्डर के इस साइड वाले कश्मीरी क्या देखेंगे, क्या सोचेंगे? मेरा मैं फैसला आप पे ही छोड़ना चाहता हूं। और उसके बाद जिस तरह मैं, और एक और बात मैं बताना चाहूंगा कि जो यूनियन टेरिटरीज की इकानमी की फोरकास्ट जो उन्होंने की है टेन परसेंट ग्रोथ की की, टेन परसेंट ग्रोथ उनकी यूनियन टेरिटरी, उसको आप किस तरह करेंगे? आपकी इस वक्त थर्टी एट परसेंट इन्फ्लेशन है ओवरऑल सारे पाकिस्तान के अंदर। बैरूनी कर्जे आपके हंड्रेड एक सौ छब्बीस बिलियन डॉलर के कर्जे आपने देने। आपकी जीडीपी पर कैपिटा चौदह सौ डॉलर है और ग्लोबल एवरेज जो है दस हजार पांच सौ एटी नाइन डॉलर है। डिफरेंस जरा देखें आप, किसी के मुंह से कोई निकल रही है बात कि किस तरह ये ठीक करना है सारा कुछ।
हम्म।
हर बूढ़े बंदे को एक हजार से पंद्रह एक हजार से पंद्रह सौ रुपया हर बूढ़े बंदे को दिया जाता है कश्मीर के अंदर।
और उसके बाद जो जब इन्होंने 370 की धारा की थी, प्राइम मिनिस्टर डेवलपमेंट पैकेज के जरिए 53 प्रोजेक्ट्स इंट्रोड्यूस कराए गए थे जिनकी अट्ठावन करोड़ वैल्यू थी उस वक्त जो कश्मीर के अंदर उन्होंने किया था। और इस वक्त मेरा मकसद है कि 200 230 करोड़ जीडीपी के ऊपर खर्चा करेगा भारत, और वो, वो सिर्फ वही नहीं कर रहे हैं, आप उनकी वैसे ग्रोथ देखें, जिस तरीके से वो एयरपोर्ट बना रहे हैं, हाईवेज बना रहे हैं, कभी इसी तरह अमेरिका में बनी थी जब इनकी तरक्की का सितारा चढ़ रहा था।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो जहाँ तक यह है कि भारत ने कश्मीर डे पे ये 14 बिलियन डॉलर्स के प्रोजेक्ट अनाउंस किए हैं, तो अगर ये भारत ने जानबूझ के कश्मीर डे पे किया है तो ये बहुत ही अच्छा प्लान भारत ने लगाया है, क्योंकि इससे पाकिस्तानियों की जलन और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। जब कश्मीर डे पे जब पाकिस्तानी कश्मीर पे रोना धोना करेंगे तब भारत 14 बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट जो पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व से भी ज़्यादा है उतने अमाउंट के प्रोजेक्ट भारत कश्मीर के लिए अनाउंस करेगा। और वैसे भी भारत कश्मीर में बहुत ही ज़्यादा Investment कर रहा है ताकि वहाँ पे टूरिज़्म बढ़े। आपको पता होगा कि इसी साल ही जो टूरिस्ट वहाँ पे गए थे वो रिकॉर्ड नंबर में गए थे, तो इससे पता चलता है कि भारत और कश्मीर कितना सुरक्षित है और उन टूरिस्ट को भी कितना पसंद आया कि इतने तादाद में भारत और कश्मीर में इतने टूरिस्ट गए। और आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये पैसा भारत और कश्मीर में लगेगा और कश्मीरियों को इससे फ़ायदा होगा। तो पाकिस्तान कितना भी प्रोपेगेंडा करे, जब रियलिटी ऐसी होगी तो पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा भी काम नहीं करेगा। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.